पूर्व मंत्री Archana Chitnis खंडवा लोकसभा सीट पर उपचुनाव तो लड़ना चाहती है, लेकिन वे ये स्वीकार नहीं करती कि उनकी दावेदारी है। ACN Bharat की पॉलिटिकल एडिटर Mukta Pathak से खास बातचीत में Archana Chitnis ने उपचुनाव के लिए उम्मीदवारी जता रहे अन्य नेताओं के बारे में कुछ न कहते हुए सिर्फ ये कहा कि प्रधानमंत्री की योजनाओं से एक बार फिर खंडवा लोकसभा सीट भाजपा की झोली में आएगी।
ACN Bharat में इस वक्त मेरे साथ बीजेपी की बहुत ही कद्दावर लीडर Archana Chitnis जी हैं। आइए हम इनसे बातचीत करते हैं। अर्चना जी, आपका ACN Bharat में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
जी देखिए, बीजेपी में जब से उपचुनाव के डेट्स डिक्लेयर हुए हैं तब से बीजेपी में लगातार मैराथन बैठक हो रही हैं और खंडवा सीट जो है वो अगर हम देखें तो बीजेपी के लिए भी और कांग्रेस के लिए भी, दोनों के लिए बहुत एकदम प्रेस्टिजियस सीट बन गई है और ऐसा लग रहा है जैसे कि दावेदार बहुत सारे हैं। आप क्या कहेंगी?
चुनाव तो प्रेस्टिजियस होता है, पर पिछले उपचुनाव में आपने ये देखा कि चुनाव कांग्रेस और बीजेपी दोनों के लिए प्रेस्टिजियस था, पर बीजेपी इतनी अच्छी संख्या में सीटें जीती विधानसभा की कि सरकार कांग्रेस की चली गई और हमारी सरकार पुनः स्थापित हो गई। और खंडवा लोकसभा सीट तो भारतीय जनता पार्टी के लिए परंपरागत तौर पर एक अच्छी सीट है और बहुत गौरवशाली परंपरा है हमारी वहाँ पर। ठाकरे जी हमारे वहाँ सांसद रहे, परमानंद गोविंद जी वाला हमारे सांसद रहे, अमृतलाल तारवाला जी हमारे सांसद रहे, नंद कुमार सिंह जी जो हमारे प्रदेश के अध्यक्ष भी रहे, वह हमारे लंबे समय सांसद रहे। और ऐसा नेतृत्व हमें लगातार मिला है कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता एक पार्टी की दृष्टि से बड़ा जवाबदार कार्यकर्ता है। और मैं समझती हूँ कि हम सभी लोग खंडवा लोकसभा को जिताने के लिए, जीतने के लिए कमर कसकर तैयार हैं।
आप भी एक दावेदार हैं वहाँ पे टिकट के लिए, क्या कहेंगी, कितना प्रबल है आपकी दावेदारी?
दरअसल दावेदार जो शब्द है वो भारतीय जनता पार्टी की शब्दकोश का नहीं। कई बार हम कहते हैं ना कि राजनीति का कांग्रेसीकरण ना ही होना चाहिए या हो गया है, ये मूलतः शब्द कांग्रेस की शब्दावली का है। भारतीय जनता पार्टी में कार्यकर्ता होते हैं और उम्मीदवार होता है, बीच में दावेदार नाम का कोई प्राणी नहीं होता है।
तो चलिए, आप उम्मीद कर रही हैं कि वहाँ से उम्मीदवार आप ही रहेंगी, टिकट आप ही को मिलेगा?
अपने स्वयं के बारे में ज़्यादा विचार करना ये अपने आप में एक मानसिक रोग है और मेरा स्वभाव नहीं है अपने बारे में बहुत देर तक सोचने का। और हमारी पार्टी की रीति नीति भी यही है कि संगठन अब कार्यकर्ता की भूमिका तय करता है और जिस भूमिका में संगठन जिस कार्यकर्ता को रखे उस भूमिका में अपना बेस्ट देना, वो हमारी मेंटालिटी भी होना चाहिए और हमारी अपनी वो क्षमता भी होना चाहिए।
बहुत अच्छी बात आपने कही, लेकिन अगर हम खंडवा की बात करेंगे तो ऐसा नहीं लगता कि नंद कुमार सिंह चौहान दिवंगत जो नेता है उनके बेटे को सिंपैथी वोट बहुत मिल जाएगा अगर उनका नाम अनाउंस हो जाए तो?
भारतीय जनता पार्टी का जो कार्यकर्ता खड़ा होगा वो अपने नेतृत्व की श्रेष्ठता पर, प्रधानमंत्री जी हमारे, उन्हें भारत का गौरव दुनिया में बढ़ाया है, तो खंडवा लोकसभा उससे बाहर थोड़ी है भारत से। मुख्यमंत्री जी ने केंद्र और राज्य की सरकार की सारी योजनाओं को किस तरीके से उन्होंने लागू किया है, क्रियान्वित किया है। और ये जो सारी विषय हैं कि हम 365 दिन पाँचों साल सक्रिय रहते हैं, ये बात सही है कि खंडवा लोकसभा का चुनाव कोई सुखद विषय नहीं है। हमने अपने नेता को खोया है और हमें सकारात्मक वोट मिलेगा, हमें पार्टी की योजनाओं पर वोट मिलेगा और ये मेरा पूरा पूरा विश्वास है कि खंडवा लोकसभा सीट हम सब खंडवा के कार्यकर्ता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की झोली में फिर डालेंगे।
एक सवाल और पूछूंगी कांग्रेस के बारे में। कांग्रेस में भी जो है वहाँ भी एक अनार बहुत बीमार की स्थिति है खंडवा की। अरुण यादव जी वो दावेदारी पेश कर रहे हैं, कल उनको दिग्विजय सिंह ने ट्वीट करके जो है शुभकामनाएं भी दे दी। हालांकि कमलनाथ जी जो है बहुत ज़्यादा उत्सुक नहीं है जो सर्वे रिपोर्ट उस हिसाब से उनको टिकट देने के लिए, क्या कहेंगी?
प्रथम तो ये उनकी पार्टी का विषय है, इस पर मैं क्या कहूँगी, जब 30 अक्टूबर को वोटिंग होगी तब जनता कहेगी।
चलिए, आपने हमसे बातचीत की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थी बहुत ही वरिष्ठ बीजेपी की नेता Archana Chitnis जी, जो बता रही थी खंडवा लोकसभा की जो सीट है उससे जो भी उम्मीदवार बीजेपी संगठन, बीजेपी पार्टी तय करेगी उसके लिए कार्यकर्ता जी जान से अपना समय देंगे। ACN Bharat के लिए Bhopal से कैमरामैन ओबेस के साथ Mukta Pathak.